अस्सलाम वालेकुम। मैं सेल्फ Shahnaz Patwegar, Anjuman Islam Abdul Azim Khatkate Vashi. बच्चों, आपके सामने फिर एक बार हाजिर हूँ एक छोटी सी नज़म लेकर, मेहनत। दहम जमात की ये नज़म है मेहनत। यकीनन मेहनत से ही इंसान क्या है, तरक्की पाता है। ज़िंदगी में आला मुकाम मेहनत से हासिल होता है, चाहे छोटा काम हो या बड़ा, या खेतों का काम हो या इसका काम, जो भी हो, इंसान मेहनत से ही क्या करता है, तरक्की पाता है। आप इस मेहनत नज़म में शायर क्या कह रहा है अब हम देखते हैं। तो चलते हैं मेहनत नज़म की तरफ, जिसके शायर हैं मेहनत, इस नज़म के शायर हैं मतीन तारिक, इसके शायर हैं। तो मतीन तारिक साहब की, इनका जो बचपन है, इनका असल नाम है मोहम्मद मतीन सिद्दीकी। वो 21 सितंबर 1921 को बागपत में पैदा हुए। अदीब का कामिल और मुंशी फ़ाजिल के इम्तिहानात पास करने के बाद उन्होंने दर्स व तदरीस का पेशा इख्तियार किया था। तो देखते हैं नज़म, इसमें शायर क्या कहता है। नज़म का नाम है हमारा मेहनत। आज हम अपने आसपास बड़ी बड़ी आलीशान इमारतें, बंद कॉलेज, स्कूलें, एयरपोर्ट, पार्क वगैरह देखते हैं। ये सब एक दिन में नहीं बनता है। दुनिया भर में तरक्की लाखों करोड़ों इंसानों की मेहनत की वजह से मुमकिन हो पाई है। इंसान अगर मेहनत न करता तो शायद ये दुनिया सैकड़ों या हज़ारों या बरसों पीछे होती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मेहनत करने को पसंद किया है। इस नज़म में शायर ने मेहनत को, मेहनत की वजह से इंसान की तरक्की का जायज़ा लिया है। देखते हैं क्या है। ये बस्ती, ये बाज़ार, ये सड़कें तमाम, मशीनों की बढ़ती हुई धूम-धाम। शायर क्या कह रहा है यहाँ पर? ये बस्ती, ये बाज़ार, ये सड़कें तमाम, मशीनों की बढ़ती हुई धूमधाम। यानी जो बाज़ार है, ये बस्ती है, ये बाज़ारों में चहल पहल हो रही है, ये मशीनों की धूमधाम जो हो रही है, कारखाने, ये सब कुछ है, ये किसकी धूमधाम है? ये इंसान की मेहनत की वजह से, इंसान की तरक्की की वजह से ये मुमकिन हो पाया है। दूसरा बंद है हमारा, ये मोटर, ये रेलें, ये खबरों के जाल, करिश्मे हैं बिजली के दिन की मिसाल। शायर यहाँ क्या करने की कोशिश रहा कोशिश कर रहा है? ये मोटरें, ये रेलें, ये जो कुछ भी है, ये इंसान की तरक्की, इंसान की मेहनत का ही नतीजा है। और ये बिजली के करिश्मे, ये सब कुछ क्या है, ये इंसान की मेहनत का ही फल है। यानी ख़बरों के जाल से मुराद है मीडिया, जिसे हम अखबार है, टीवी है, फेसबुक है, ट्विटर है, ये जो भी है, ये सब क्या है, ये भी इंसान की तरक्की का एक, यानी मेहनत का ही एक फल है। तरक्की इंसान की मेहनत से ही हासिल होती है।
ये सर बसर खेती, ये सौदागरी, ये सनत व इरफत, ये कारीगरी। ये सर बसर जो खेती है, ये सनत इरफत है, ये सब कुछ क्या है, मेहनत का नतीजा है। किसान भी खेतों में मेहनत करता है, तब जाकर हम सबके पेट भरते हैं। यानी किसान अनाज बोता है, अनाज उगाता है, अनाज को मार्केटों में लाता है, फिर कारखानों में देता है, फिर कारखानों के ज़रिए फिर शहरों में आता है, दुकानों मार्केटों में आता है, दुकानों की रौनकें बढ़ जाती है। ये सब कुछ जो मेहनत करता है इंसान, इसको मेहनत का जो चक्कर चल रहा है, ये किसकी बदौलत है? इंसान अपनी मेहनत की बदौलत ही कर रहा है। यानी इसी से क्या है, दुनिया तरक्की कर रही है। किताबों के अंबर ए इल्म व फ़ुनून, ए गुल और गुच्छे चमन दर चमन। यानी शायर क्या कह रहा है, किताबों के बड़े बड़े अंबर लगे हैं, यानी किताबें पढ़कर भी जैसे साइंटिस्ट बने हुए हैं, कोई डॉक्टर बना है, कोई इंजीनियर बना है, किताबों के बड़े बड़े अंबर है, इल्म फ़ुनून करके और गुल से गुल और गुच्छे, गुल चमन दर चमन, बाग बगीचे, सब कुछ खेत खलियान क्या है, ये मेहनतों का ही नतीजा है। इस इंसान इसी से ही तरक्की करता है। दहकते महकते हुए लाल ज़र, गुलिस्तान की रौनकें पुरबहार। यानी यहाँ पर जो दहकते महकते लाल पीले नीले जो भी तुम्हारे तुमको फूल नज़र आ रहे हैं, गुलिस्तान की जो रौनकें हैं, ये भी इंसान की एक मेहनत का ही एक नमूना है। यहाँ भी इंसान मेहनत करता है, यानी हर जगह दुनिया के कोने कोने में हर इंसान, चाहे बच्चा हो या बूढ़ा हो, जवान हो, छोटा हो, बड़ा हो, औरत हो, मर्द हो, हर कोई क्या करता है, अपने हिस्से की मेहनत करता है और दुनिया को आगे ले जाता है। वरना दुनिया साल यानी सदियों पुरानी, सदियों पीछे चली जाती। यहाँ पर शायर क्या कहने की कोशिश कर रहा है, गर्ज जो भी हो दुनिया में सर बसर है इंसान की मेहनतों का समर। यानी दुनिया में जो भी सर बसर है, एक किनारे से वो किनारे तक, चाहे ज़मीन से आसमान तक हो, आसमान में हवाई जहाज़ हो, पानी के गोते खाते हुए नीचे गोताखोर हो, या फिर आसमान में उड़ते परिंदे, जो कुछ मतलब है ये इस किनारे से उस किनारे तक, हिमालय पहाड़ से लेके ज़मीन तक, हर कोने पर, हर इस तक, इस बसर से उस बसर तक, जैसा भी हो क्या है, इंसान क्या कर रहा है, मेहनत कर रहा है, मेहनत करता है और मेहनत का ही फल है जो इंसान को नज़र आ रहा है। अगर मेहनत न करेंगे, अगर हम भी मेहनत से काम, तो पाएंगे दुनिया में आला मकान। शायर क्या कह रहा है यहाँ पर, करेंगे हम मेहनत से काम, पाएंगे दुनिया में आला मकान। बच्चों, तो यहाँ शायर कह रहा है।
मेहनती की वजह से इंसान बड़े बड़े मॉल बना पाया है बड़े बड़ी नदियों में डैम बना पाया है, डैम बनाया है, टावर्स बनाए हैं, बिल्डिंगें बनाए हैं, हर तरह की मतलब चाहे वो बागीचे हो, बाग हो या खेत हो, हर जगह पर आजकल हर तरफ़ इंसान क्या है, तरक्की कर रहा है। तो इंसान की तरक्की का समर ही है ये जो जो मेहनत की वजह से ही दुनिया आज हमारा हिंदुस्तान इस तरह कदर आगे बढ़ रहा है। तो मेहनतों का ही ये नतीजा है। बच्चों, हमें भी मेहनत से कभी भी पीछे नहीं हटना चाहिए। मेहनत की वजह से ही सब कुछ हासिल है। तो शायर यहाँ क्या क्या कहने की कोशिश कर रहा है? ये ये बाज़ार, ये ये बाज़ार, ये गलियाँ, ये मार्केट जो भी है एक, या फिर या हर किसी तरह की मेहनत कोई ना कोई अपने हिस्से की करता है और इंसान मेहनत कर रहा है। शायर इस तरह से कहने की कोशिश कर रहा है। तो बच्चों, मेहनत इस नज़म में शायर क्या कहता है, आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। तो खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।